आज 15 जनवरी 2021 है। पिछले कल 14 जनवरी को सैमसंग ने अपनी फ्लैगशिप गैलेक्सी एस लाइनअप में तीन नए स्मार्टफोन्स जोड़े। Samsung Galaxy S twenty one, S twenty one plus, S twenty one ultra. ये तीनों फ़ोन पिछले साल लॉन्च की गई एस ट्वेंटी सीरीज़ में ही एक अगला चैप्टर है। और क्या है वो अपग्रेड्स जो आपको इस नई सीरीज़ में देखने को मिलेंगे, आइए जानते हैं। टेक्नोलॉजी बीइंग में आपका स्वागत है, मैं हूं संजीव शर्मा। अपडेट्स के बारे में बात करते हुए शुरू करते हैं स्क्रीन साइजेस से। इस नई सीरीज़ का जो बेस मॉडल है सैमसंग गैलेक्सी S21 और उसके बाद आने वाला मॉडल S21 Plus, दोनों का स्क्रीन साइज सेम है जैसा कि पिछले साल था 6.2 इंचेस और 6.7 इंचेस। जो अल्ट्रा मॉडल है उसमें जो स्क्रीन साइज़ है वो एक मिलीमीटर कम है पिछले साल के कंपैरिजन में। इस बार जो साइज़ है वो है 6.8 इंच। सेम ओलेड स्क्रीन जैसे कि पिछले साल की लाइनअप थी एस ट्वेंटी सीरीज़ में, लेकिन जो अपडेट इस लाइनअप को थोड़ा सा अलग करती है वो है रेजोल्यूशन। जो बेस मॉडल है सैमसंग गैलेक्सी S21 और S21 Plus, दोनों का जो रेजोल्यूशन है सैमसंग ने इस बार 1080 पिक्सल पे लॉक किया है, जबकि पिछली बार पिछले साल जो एस ट्वेंटी सीरीज़ थी उसके तीनों फ़ोनों का जो रेजोल्यूशन था वो क्वाड एच डी था। सिर्फ रेजोल्यूशन ही नहीं, एक फ़र्क आपको बिल्डिंग मटेरियल में भी दिखाई देगा। पिछले साल जो फ़ोन लॉन्च हुए थे उन तीनों में एक ही मटेरियल यूज़ किया था सैमसंग ने, ग्लास बैक, लेकिन इस बार जो मटेरियल यूज़ किया है बेस मॉडल में सैमसंग गैलेक्सी S21 में वो है पॉलीकार्बोनेट। तीनों मॉडल्स में जो आ, पीछे का जो मटेरियल है उसमें जो फ़र्क है वो ये है कि बेस मॉडल में आपको पॉलीकार्बोनेट मिलेगी मैट फिनिश के साथ, और S21 Plus और S21 Ultra में आपको ग्लास बैक मिलेगी मैट फिनिश के साथ। मैट फिनिश तीनों मॉडल्स में सेम है। एक और नई फीचर पिछले साल Samsung Galaxy S20 series में सैमसंग ने इंट्रोड्यूस की थी और वो थी 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट। और ये एक ऐसी फीचर थी जिसने मेरा ध्यान काफ़ी खींचा। ये फीचर मेरी अब तक की सबसे ज़्यादा पसंदीदा फीचर है। और पिछले बार जब मैंने Samsung Galaxy S20 series का रिव्यू किया था तो उसमें मैंने बताया भी था कि मैं इतना ज़्यादा प्रभावित हूँ इस रिफ्रेश रेट से। आप चाहे कुछ भी करें फ़ोन पर, फिर चाहे आप नॉर्मल पेजेस को स्क्रॉल करें left to right, up and down, या फिर एप्लीकेशंस क्लोज करें, ओपन करें, जो ट्रांजिशनल इफ़ेक्ट है वो इतना स्मूथ और सिल्की है कि आप फिर से एक बार अगर आपने वन हंड्रेड ट्वेंटी हर्ट्ज जो रिफ्रेश रेट है उसे एक्सपीरियंस कर लिया तो उसके बाद फिर आप सिक्सटी हर्ट्ज पे वापस नहीं जाना चाहोगे। तो ये जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है जो पिछले साल एस ट्वेंटी सीरीज़ में आया था, ये रिफ्रेश रेट आपको इस नई सीरीज़ में भी मिलेगा, लेकिन एक अपग्रेड के साथ। इस बार जो आ, ये 120 हर्ट का जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है ये फिक्स नहीं है पिछले साल की लाइनअप के जैसे। आ, जैसे कि आ, पिछली बार ये 60 हर्ट या 90 हर्ट या 120 हर्ट पे फिक्स था। इस बार सैमसंग ने इसे अडेप्टिव रिफ्रेश रेट के रूप में आ, इस नई सीरीज़ में दिया है। और उसका मतलब है कि अब जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट होगा ये आपके टास्क के अनुसार होगा, आ, आपके टास्क पे आधारित होगा। आ, अगर आप कुछ ऐसा काम नहीं कर रहे हैं जिसके लिए हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट चाहिए तो जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है वो 10 से लेके 120 तक कहीं भी सेट हो सकता है आपके टास्क के आधार पे। तो इसका जो फ़ायदा होगा वो ये होगा कि अगर किसी टास्क में उस हायर रिफ्रेश रेट की आवश्यकता नहीं है तो वो जो रिफ्रेश रेट है वो कम हो जाएगा और जो बैटरी कंजप्शन है वो भी उस कम हुए रिफ्रेश रेट के साथ कम हो जाएगा। तो अब आपको पता है कि इस नई सीरीज़ में जो मटेरियल सैमसंग ने यूज़ किया है वो क्या है, स्क्रीन साइजेस क्या है, स्क्रीन रेजोल्यूशन क्या है, रिफ्रेश रेट कैसे काम करता है। अब बात करते हैं कैमरा सेटअप की। Samsung Galaxy S21 और S21 Plus में सेम कैमरा सेटअप सैमसंग ने इस नई सीरीज़ में भी दिया है जो कि पिछले साल उन्होंने दिया था। 12 megapixel main sensor, 12 megapixel ultra wide sensor और 64 मेगापिक्सल 3x telephoto lens. तो एक अपडेट जो इस कैमरा सेटअप में आपको देखने को मिल सकती है वो होगी ओवरऑल परफॉर्मेंस में, जैसे कि ऑटो फोकस में। सैमसंग के हिसाब से इस बार जो ऑटो फोकस है वो कहीं ज़्यादा फास्ट है पिछले साल लॉन्च की गई एस ट्वेंटी सीरीज़ के कंपैरिजन में। अगर मैं अल्ट्रा मॉडल की बात करूं तो उसका जो मेन सेंसर है वो सेम है 108 मेगापिक्सल पिछले साल की तरह, लेकिन ये कहीं ज़्यादा इम्प्रूव्ड है। पिछले साल जो अल्ट्रा मॉडल था जिसमें सारी हाई एंड फीचर्स थे और सारी मैजिक ट्रिक्स थी और बहुत कुछ था जो नया था, पहली बार था, आ, लेकिन उसके बावजूद भी वो जो उम्मीदें थी उस उन उम्मीदों पे खरा नहीं उतरा। और जो एक सबसे बड़ा रीज़न था वो था उसका आ, बहुत कम लॉक होने वाला ऑटो फोकस। इस बार सैमसंग ने laser auto focus ultra model में दिया है और उससे जो ऑटो फोकस की जो स्पीड है वो कहीं ज़्यादा इम्प्रूव्ड है। ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है अल्ट्रा मॉडल में कैमरा की वो कहीं ज़्यादा बेटर है पिछले साल के कंपैरिजन में। तो अल्ट्रा मॉडल में जो कैमरा सेंसर्स जो सेटअप है जो इस बार इस एस ट्वेंटी वन सीरीज़ में आपको मिलेगा वो पिछले साल के कंपैरिजन में थोड़ा बड़ा है। और वो ऐसे कि इस बार आपको twelve megapixel ultra wide sensor दिया है जो 120 डिग्री पे पिक्चर्स ले सकता है। वन हंड्रेड एट मेगापिक्सल का जो मेन शूटर है वो पिछले साल की तरह ही मौजूद है। इसके साथ पिछले साल जो एक टेलीफोटो जो जो लेंस था सिर्फ एक ही लेंस था, लेकिन इस बार आपको दो टेलीफोटो लेंस इस अल्ट्रा मॉडल में मिलेंगे। एक है थ्री एक्स टेलीफोटो लेंस और एक है टेन एक्स टेलीफोटो लेंस। और ये दोनों कैसे काम करते हैं आ, ये फ़ोटोग्राफ्स लेने के बाद पता चलेगा। लेकिन मेरी उम्मीद है कि सैमसंग ने कोई ना कोई रास्ता निकाला होगा बेहतर फोटोग्राफी एक्सपीरियंस देने के लिए। जो जूम लेवल है उसे इंक्रीज़ करने के लिए बिना डिटेल्स खोए या बिना डिटेल्स के साथ किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ किए। तो ओवरऑल जो कैमरा परफॉर्मेंस आपको इस नई सीरीज़ से मिलने वाली है वो पिछले सीरीज़ के कंपैरिजन में कहीं बेटर होगी। और जब मैं कहता हूँ कि बेटर होगी, उसका जो मेरा कहने का जो उद्देश्य है वो ये है कि ये कहीं ज़्यादा स्टेबल होगी। पिछले साल जो मेन इश्यू था कैमराज में वो एक स्टेबिलिटी से संबंधित था। स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा नहीं थी, ऑटो फोकस प्रॉपरली लॉक होता नहीं था और इस बार वो समस्या नहीं है। सैमसंग ने काफ़ी काम किया है सैमसंग के हिसाब से इस ऑटो फोकस इश्यू को सुधारने का और जो जूम से मिलने वाली जो क्वालिटी है उसे और ज़्यादा सुधारने का। और पिक्चर्स आपने देखी होंगी तीनों जो फ़ोन है इस नई सीरीज़ में। कैमरा जो कटआउट है उसको भी आपने देखा होगा और मैं आपको बता सकता हूँ कि ये जो डिज़ाइन है ये मेरी अब तक की सबसे ज़्यादा पसंदीदा डिज़ाइन है सैमसंग की ओर से। और इस डिज़ाइन में न केवल जो कटआउट्स हैं या जो मटेरियल यूज़ किया है सैमसंग ने वो एक स्टैंड आउट एक्सपीरियंस देता है, एक स्टैंड आउट लुक देता है, बल्कि वो इसे कहीं ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक भी बनाता है। तो अब screen sizes, building material, resolution, cameras, इन सब के बारे में बात करने के बाद अब मैं कुछ और इम्पोर्टेंट अपडेट्स के बारे में बात करूँगा। जैसे कि इस साल जो इस ये जो नई सीरीज़ है इसमें आपको एक फ़ीचर और कम मिलेगी, आ, फिर से आप इसे एक डाउनग्रेड कह सकते हो। और ये है कि इस बार आपको एक्सपेंडेबल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं मिलेगा, जैसा कि पिछली लाइनअप में था या पिछली लाइनअप तक सैमसंग ने एक एक्सपेंडेबल जो स्टोरेज का ऑप्शन था वो लगातार बनाए रखा था। एक जो मेमोरी कार्ड की जो जगह होती है वो बनाई रखी थी। जो भी बेस स्टोरेज सैमसंग ने दी पाँच सौ बारह जी बी तक, आप उससे आगे भी एक्सटेंड कर सकते थे एक और पाँच सौ जी बी का मेमोरी कार्ड उसमें ऐड करके। तो जो टोटल स्टोरेज पहले आपको मिलती थी वो लगभग वन गीगाबाइट के आसपास थी। अब ये जो स्टोरेज है ये पाँच सौ बारह जी बी पे मैक्स आउट है और ये पाँच सौ बारह जी बी का जो ऑप्शन है ये सिर्फ आपको अल्ट्रा मॉडल में ही मिलेगा। अगर आप S twenty one base model की बात करते हैं तो या फिर आप S twenty one plus model की बात करें, इन दोनों में आपको जो मैक्स इंटरनल स्टोरेज मिलेगी, इंटरनल और एक्सटर्नल अब सेम है क्योंकि एक्सटर्नल स्टोरेज का कोई ऑप्शन है नहीं। तो जो मैक्सिमम स्टोरेज आपको एस ट्वेंटी वन और S twenty one plus में मिलेगी वो है two hundred fifty six G B.
और मैं आपको रैम के बारे में और बता देता हूँ। एस ट्वेंटी वन और S twenty one plus में आपको एट जी बी रैम मिलेगी। जो अल्ट्रा मॉडल है उसमें आपको तीन सेपरेट स्टोरेज के ऑप्शन दिए गए हैं और दो डिफरेंट रैम के ऑप्शन हैं। जो बेस स्टोरेज अल्ट्रा मॉडल में आपको मिलेगी वो है one hundred twenty eight G B और इसके साथ जो रैम आपको दी गई है वो है ट्वेल्व जी बी। उसके बाद जो स्टोरेज है two hundred fifty six G B, इसके साथ भी आपको ट्वेल्व जी बी रैम मिलेगी। और जो टॉप एंड मॉडल है हाईएस्ट स्टोरेज के साथ में, उसमें आपको पाँच सौ बारह जी बी स्टोरेज और सिक्सटीन जी बी रैम आपको मिलेगी। मुझे नहीं लगता है कि इससे ज़्यादा कि आपको कभी आवश्यकता पड़ सकती है। मैं वापस कैमरा सेटअप पे जाना चाहूँगा क्योंकि आ, कैमरा सेटअप के बारे में बात करते हुए मैंने फ्रंट कैमरा मॉडल के बारे में बात नहीं की। तो जो S twenty one base model है और S twenty one plus जो मॉडल है, इन दोनों में आपको टेन मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर सैमसंग ने दिया है। लेकिन जो अल्ट्रा मॉडल है, एक सीरियस कैमरा अपग्रेड जो उन्होंने सेल्फी में सेल्फी शूटर में किया है इस अल्ट्रा मॉडल में, वो है 40 मेगापिक्सल कैमरा लेंस। तो जो फ्रंट पे सेल्फी शूटर आपको मिलेगा वो 40 मेगापिक्सल का होगा। तो ये एक इंसेन इमेज कैप्चरिंग कैपेबिलिटी आपको मिलने जा रही है इस अल्ट्रा मॉडल से। बाकी के जो कैमरा फीचर्स हैं वो सेम रहेंगे। S twenty one, S twenty one plus में जो मैक्सिमम डिजिटल जूम आपको मिलेगा वो है थर्टी एक्स और थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम आपको मिलेगा। और अल्ट्रा मॉडल में जो मैक्सिमम जूम है वो आपको हंड्रेड एक्स, जिसे सैमसंग स्पेस जूम भी कहता है, वो आपको इस नई सीरीज़ में भी मिलेगा। और जो मैक्सिमम ऑप्टिकल जूम है आ, वो आपको ऑलमोस्ट थर्टीन एक्स तक मिलेगा। इन सब के अतिरिक्त बाकी के जो फीचर्स हैं जैसे कि 15 watt fast wireless charging, 25 watt fast USB charging, ये सब वैसा ही है जैसे पिछले साल लाइनअप में थे। आ, इसके साथ आपको I P sixty eight water resistance भी वैसे ही मिलेगी जैसे पिछले साल की लाइनअप में आपको मिलती आई है। तो ओवरऑल जो एक्सपीरियंस आपको इस लाइनअप से मिलने वाला है वो कहीं ज़्यादा बेहतर होगा पिछले साल की लाइनअप से, क्योंकि न केवल इस साल की जो डिज़ाइन है वो स्टैंड आउट फीचर है, आ, वो सच में अमेजिंग है, बहुत फ्यूचरिस्टिक दिखने वाली है। आ, बल्कि जो मैट फिनिश सैमसंग ने इस बार दी है आ, वो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। कलर ऑप्शंस भी बहुत बहुत ज़्यादा प्यारे हैं इस लाइनअप में। फैंटम ब्लैक मेरा पसंदीदा कलर है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यही सारे फीचर्स हैं और मेरा जो फर्स्ट Impressions है वो यही सब है इस नई सीरीज़ के बारे में। मैं कुछ और वीडियोस अपलोड करने जा रहा हूँ जहाँ पर मैं इन फ़ोनों के बारे में सेपरेटली और डिटेल में बात करूँगा।
उनके जो कैमरा परफॉर्मेंसेज हैं उनके बारे में डिटेल में बात करूंगा। और इस लाइनअप के साथ सैमसंग ने सैमसंग गैलेक्सी बड्स प्रो जो कि वायरलेस ईयरबड्स है वो भी लॉन्च किया है, तो उस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने जा रहा हूँ और बहुत जल्द अपलोड करूँगा। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please subscribe the channel and do not miss out on any of the upcoming videos. आप सबका बहुत धन्यवाद इस, इस वीडियो को देखने के लिए। और मैं फिर से कहना चाहूँगा, प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करोगे तो इससे न केवल मुझे जानने को मिलेगा कि लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आनी, बल्कि और ज़्यादा बेहतर वीडियोस बनाते रहने और उन्हें लगातार अपलोड करते रहने की भी मुझे प्रेरणा मिलेगी। So please subscribe the channel and thank you so much for watching this video. Once again thank you so much for being with me. मिलते हैं अगली वीडियो में।